बहुत से लोगों को लगता है कि नीतीश जी एक एक हो सकता है उनकी घर वापसी BJP के साथ हो जाए, तो क्या आप वो रूल आउट कर रहे हैं?
राइट कि भाई लोगों की जो टेंडेंसी है आज जो पावर में है, किसी चीज़ को छेड़ना, अगर उसका नहीं हुआ तो फिर जंप करके दूसरी तरफ चले जाना, ये हम लोगों को पहले से ही इसके बारे में सोच लेना चाहिए।
जी,
कि भाई लोगों की जो टेंडेंसी है आज जो पावर में है, किसी चीज़ को छेड़ना, अगर उसका नहीं हुआ तो फिर जंप करके दूसरी तरफ चले जाना, ये हम लोगों को पहले से ही इसके बारे में सोच लेना चाहिए।
जी,
तो जब मानकर चल रहे हैं कि वो किसी भी इशू को डाइवर्ट करेंगे, अब आजकल जब ये सब सवाल उठ रहा है तो जो आवाज़ है या जिस तरह का लैंग्वेज है, ये सब सारी चीज़ें बता रही है कि कहीं ना कहीं लोग कठिनाई में हैं, इतना तो साफ-साफ पता चल रहा है। तो आज की स्थिति में मैं एक ही बात कहूँगा, आपको ये रिलीवेंट लगे या जो लगे, लेकिन अभी हिंदुस्तान की ज़रूरत है अपोजिशन यूनिटी की। ये जिस दिन अपोजिशन यूनिटी कायम होगी, मैं नहीं समझता हूँ आप जो कह रहे हैं चिदम्बरम साहब फियरलेस, अरे कौन डरेगा इन लोगों से, फालतू बात है। हम लोग, हम लोग जेल में थे, सुन लीजिए कहानी, इमरजेंसी में हम लोगों का रोज चलते रहता था झगड़ा जेल के एडमिनिस्ट्रेशन से।
आप एक नीतीश जी,
प्लीज अंतिम बात कह के हम बंद कर देंगे। हम लोग यंग थे बिल्कुल, 22 साल, 23 साल, 24 साल जेपी मूवमेंट में हम लोगों का रोज झगड़ा होता रहता था, सोशलिस्टों का झगड़ा होता रहता था। और जान लीजिए कुछ ही लोग थे जिनका झगड़ा नहीं होता था, ये संघ वाले थे, इनका झगड़ा नहीं होता था जेल। एक ही मेरा विनम्र आग्रह है, यहाँ सब बैठे हुए हैं, हम एक ही निवेदन करेंगे पब्लिकली कि देखिए ट्राई करिए मैक्सिमम अपोजिशन यूनिटी हो, कुछ डरने की जरूरत नहीं, सब चीज ठीक हो जाएगा।
बहुत से लोगों को लगता है कि नीतीश जी एक एक हो सकता है उनकी घर वापसी BJP के साथ हो जाए, तो क्या आप वो रूल आउट कर रहे हैं?
राइट। अच्छा एक बात बताइए, आप लोग ये बोल देती है, सुन लीजिए, सुनिए, चिदम्बरम साहब यहाँ बैठे हुए, जीएसटी तो यूपीए ने लाया था और उसमें BJP खिलाफ थी, हम लोग बिहार में थे, एनडीए था, जीएसटी का सपोर्ट हमने किया था कि नहीं किया था, जो बताइए।
मैं पूछ रही हूँ, बोल नहीं रही, पूछ रही हूँ सिर्फ। जी, जी, जी,
प्रणब बाबू के बारे में कुछ बोल दिया, हम तो एनडीए में थे, हमने खुलेआम कहा जेडीयू ने कि प्रणब बाबू को हम समर्थन करेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में, हम लोगों ने समर्थन किया। भाई कुछ लोगों की आदत और स्वभाव को जानना चाहिए। लोगों को यही लगता था कि अरे भाई हम लोगों को थोड़ा तकलीफ है, लेकिन बड़े लोगों के पास जो दो नंबर का पैसा वो ज़्यादा तकलीफ में, परसेप्शन क्रिएट हो गया।
अब सवाल है भी कुछ नहीं, और चीज़ों को छोड़ करके ये कहना चाहिए कि भाई कितने, कितना काला धन बाहर आया, किस हद तक ये हिट हुआ, आगे बेनामी पर क्या हिट होगा, क्या रोड मैप है, ये सब सवाल पूछना चाहिए। और कुल मिलाकर के अपोजिशन का दायित्व है, इसलिए हम आपको कह रहे हैं और इसी से जुड़ा हुआ है कि देखिए ये सब इशूज होता रहेगा। और एक चीज़ में और हम विश्वास करते हैं, वह है कि हम लोगों को अपने एजेंडा पर चलना चाहिए, दूसरे के एजेंडा पर रिएक्ट करने के लिए ये फर्ज भी है अपोजिशन का, तो टेन परसेंट स्पेस देना चाहिए रिएक्ट करने वाला, नाइन्टी परसेंट अपने एजेंडा पर चलना चाहिए। कि अगर वही एजेंडा सेट करेंगे तो स्वाभाविक रूप से उसका एडवांटेज होता है। एजेंडा सेट वो क्यों करेंगे, एजेंडा सेट राहुल जी क्यों नहीं करें, ये बात होनी चाहिए। इसलिए हम लोग इसके पक्षधर हैं। और एक बात जान लीजिए, ऐसी ऐसी बात बहुत लोग करते रहते हैं और घर बैठे तरह तरह की बात करते हैं। और हमको तो यहाँ भी किया, अहमद पटेल साहब को तो मालूम ही होगा, हमको तो मिलवा दिया, एक अखबार में छाप दिया।
अमित शाह से।
अब बताइए साहब, मैंने आप जरा बताइए, मिलना ही है तो किससे मिलेगी? आज जो सत्ता में है वो हम सब लोगों को और पूरे देश को क्या नेशनलिज्म का पाठ पढ़ाएंगे? इनका क्या आज़ादी की लड़ाई से रिश्ता है? आज तिरंगा की बात करते हैं, जब तिरंगा तैयार हुआ उस समय इसके पक्ष में थे, ये तो दूसरा झंडा फहराते रहते थे। इसलिए देखिए, इनके चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है, अपना काम हम लोगों को करना है। ये कौन, ये वोट, अगर कोई काम के आधार पर वोट नहीं लेना है किसी को, तब क्या करेगा? कॉमनल, कास्ट, ये सब एंगल कौन चलाता है? आपने कुछ काम किया नहीं और वोट लेना, तो उसके लिए तो यही सब करना होगा। लव जिहाद, तो क्या क्या सब चला। हम लोगों के यहाँ बिहार में शुरू नहीं हुआ था, हमारा तो भाई DNA ही गड़बड़ था। क्या आप बोली थी, हमने तो जवाब में कभी नहीं किया, हमने तो तथ्य और तर्क से सब बातों का जवाब दिया और बहुत अच्छा हम लोगों का महागठबंधन बना। ऐसा स्ट्रांग यूनिटी हुई कि उनको पता चल गया। सच पूछिए तो क्षमा कीजिएगा, ये मीडिया और सर्वे का परिणाम था कि उनको पचास सीट आया, समझ गए, थोड़ा सा साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट पड़ता, नहीं तो वो भी नहीं था।
इन्होंने तो आपको हरा दिया था।
हम्म, इन्होंने नहीं, इन्होंने नहीं,
इन्होंने नहीं, आपके चैनल उस समय आपके चैनल
अरे कितने लोग कहाँ हरा रहे थे, अब उस सवेरे बताइए, काउंटिंग शुरू नहीं हुआ और चैनल्स पर डिस्कशन शुरू हो गया, क्यों जीत रहे
क्यों हारे? नहीं नहीं, क्यों नीतीश हारे?
खा रहे। कोई कह रहा है कि एयरपोर्ट बड़ा गड़बड़ है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, बताइए, काउंटिंग शुरू नहीं हुई थी।
not me, can't hold me responsible for that.
अब आप बताइए साहब, ये तो कोई जवाब देगा ना, इलेक्शन कमीशन हो या मीडिया हो, कोई तो जवाब देगा ना कि जब काउंटिंग ही शुरू नहीं हुई हम लोगों को हरा दिया।
<laughs>
आप सोच लीजिए, जिस देश में यह सब चलता रहता है उस समय हम लोगों को बहुत दृढ़ता के साथ अपना काम करना होगा, अपनी बात कहनी होगी और बड़ी मजबूती के साथ कहनी होगी। और हम लोगों को या देश के किसी भी नागरिक को आज जो दिल्ली की सत्ता पर बैठे हुए हैं उनसे पैट्रियटिज्म के किसी सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं।